Hello everyone, my name is Chandan Singh. So guys, देखते हैं parsing करके एक छोटा सा आर्टिकल उठाते हैं। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि नो मैंस लैंड। अब इसको पढ़कर तो समझना मुश्किल होता है। जैसे अब यहाँ मैं देखूँ नो मतलब नहीं, मैंस मतलब आदमी का, लैंड मतलब ज़मीन, मतलब किसी आदमी की कोई ज़मीन नहीं है, मतलब कि कोई अगर ज़मीन का टुकड़ा है तो ये भी क्या है, मतलब ना तो इसका है ना इसका है, इस तरीके से इसकी इसका मतलब आ रहा है। बट मैं नो का मतलब आपको समझाता हूँ, कभी आपको अगर नो के बारे में जानना हो तो याद रखिएगा कि जो नो है गाइस, एक्चुअली नो एक डिटर्मिनर की तरह काम करता है। डिटर्मिनर का मतलब है कि एडजेक्टिव की तरह फील इसमें देगा, मतलब कि इसके बगल में आप नाउन लगा सकते हो। जब नो लगाओगे तो नो के बगल में आप एक नाउन लगा दोगे। कहने का मतलब है कि हम कह सकते हैं नो बॉय, हम ऐसा कह सकते हैं no boy, no girl, no problem, okay, no matter, okay, no job, हम ये बोल सकते हैं। लेकिन जो नॉट है, नॉट को एक्चुअली एडवर्ब्स माना गया है। तो जैसे मैंने कहा कि नो को डिटर्मिनर माना गया, मतलब डिटर्मिनर एडजेक्टिव वाले ऑलमोस्ट तो काम करते ही हैं, तो इसको एडजेक्टिव आप मान लीजिए। तो अगर वो एडजेक्टिव है तो उसके बगल में नाउन आएगा, लेकिन नॉट को एडवर्ब माना गया है तो एडवर्ब के बगल में नाउन नहीं आ सकते। यानी कि अगर आप नॉट ऐसे बोलोगे not job, तो फिर ये गलत हो जाएगा। हाँ, not job का एक मीनिंग और हो सकता है, बट फिलहाल ये गलत हो जाएगा। जैसे कैसे गलत हो जाएगा कि अगर मैं कहता हूँ कि देयर इज़ नो जॉब और मैं कहता हूँ देयर इज़ नॉट जॉब, तो ये कौन सा वाला सही होगा? तो देयर इज़ नो जॉब आपका चलेगा, दिस इज़ करेक्ट. क्यों भाई? क्योंकि नो के बगल में जॉब लगाया तो सही है, जॉब हमारा एक नाउन है तो इस नो के बगल में लग सकता है। लेकिन नॉट जॉब नहीं लगेगा क्योंकि नॉट जो है वो एडजेक्टिव है ही नहीं, तो एडजेक्टिव के बगल में, जो एडवर्ब के बगल में नाउन नहीं आता है, तो दिस इज़ रॉन्ग. अब है कि इसको सही करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमने अगर नॉट लिखा तो नॉट के बगल में हम एक वर्ड लिख देंगे एनी, ठीक है। एनी अब मेरा क्या है, ये एक डिटर्मिनर है जो कि एडजेक्टिव वाला काम करता है। डिटर्मिनर ज़्यादातर एडजेक्टिव का काम करते हैं, थोड़ा डिफरेंस होता है, बताऊंगा कभी। जैसे ए हो गया, ए क्या है, आर्टिकल है, तो आर्टिकल भी तो कहीं ना कहीं डिटर्मिनर का ही काम कर रहा है, कहीं ना कहीं नाउन के बारे में बताता है। तो इसके बगल में अगर मैं नाउन लगा दूं, इसके बगल में अगर मैं नाउन लगा दूं, तो ये रहा नाउन और ये रहा एडजेक्टिव। देखो ये नाउन हो गया, ये मैं कह रहा हूँ कि एडजेक्टिव की तरह काम करता है और ये मेरा एडवर्ब है। तो एडवर्ब जो है वो एडजेक्टिव के बारे में तो बता सकता है, तो फिर आराम से नॉट, जब नॉट के बगल में डायरेक्ट नाउन नहीं आएगा, नॉट एनी लगा दो, नॉट ए लगा दो। अगर मैं कहता हूँ कि नॉट एनी बॉय, अब करेक्ट है।
अब करेक्ट है। लेकिन अगर आप ऐसे बोलोगे नो एनी बॉय तो फिर ये गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि नो बेचारा पहले से एडजेक्टिव है, एनी भी एडजेक्टिव है, तो ये दो दो एडजेक्टिव कैसे रहेगा? तो this is wrong. ठीक है, तो ये तो कुछ बारीकी बातें मैंने आपको बताई। अब आगे देखते हैं। तो नो के बगल में मैन सही है, यहाँ नॉट होता तो गलत होता। तो नो मैंस लैंड किसी भी आदमी की ज़मीन नहीं है भैया, वो विवादित है। अब यहाँ लिखा है कि those in power should not rake up issues, फिर है that affect ties with neighbours. तोड़ तोड़ कर देखते हैं कि यहाँ सबसे पहले देखिए दोज के बगल में अगर मैं इन पावर कह दूं और यहाँ कह दूं should not rake up issues, तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, ऐसे आपको समझाता हूं, ध्यान दीजिएगा इस। अगर मैं ऐसे बोलता हूं the girls in the room should not should not go out, तो ये जो आप इन द रूम देख रहे हो ना गाइस, ये अभी एक फ्रेज के रूप में, इसको हम प्रेपोजिशनल फ्रेज कहते हैं, और ये क्लॉज को रिड्यूस किया गया है। जैसे कि अगर मैं क्लॉज लिखता हूं द गर्ल्स, मैं बोलता हूं who are in the room should not should not go out. तो ये जो आप देख रहे हो कि who are in the room, इसे हम क्या बोलते हैं, हु हमारा रिलेटिव प्रोनाउन है, और ये पूरा यहां से यहां तक जो देख रहे हो गाइस, ये हमारा एक हो गया एडजेक्टिव क्लॉज। एडजेक्टिव क्लॉज मतलब क्यों? क्योंकि इस लड़की के बारे में कुछ बता रहा है, ये इसका एंटीसीडेंट है और ये इसकी इंफॉर्मेशन है। कौन सी लड़की, किस लड़कियों को, किन लड़कियों को बाहर नहीं जाना चाहिए, वही लड़कियां who are in the room जो कमरे में है। अब जब मैं इनका who are हटा लूंगा तो बचेगा क्या मेरे पास? अगर मैं इनका who are हटा लूं तो मेरे पास क्या बचा, इन द रूम बचा। तो जब who are in the room मेरा एडजेक्टिव का काम कर रहा था, तो ये जो खाली इन द रूम है ये भी मेरा क्या काम करेगा, एडजेक्टिव का काम करेगा। है ये प्रेपोजिशनल फ्रेज, काम किसका कर रहा है, एडजेक्टिव का। किसके बारे में बता रहा है, लड़कियों के बारे में बता रहा है। कौन सी लड़कियां, वही जो कमरे में है। शुड नॉट गो आउट, उन्हें नहीं जाना चाहिए बाहर। ये जो शुड है ये रूम के लिए है कि गर्ल्स के लिए है? गर्ल्स के लिए। ये सब्जेक्ट है और ये उसका मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब है और ये मेन वर्ब है। गेटिंग द पॉइंट? चलिए, तो एक तो ये आपको पॉइंट पता होना चाहिए। अब देखिए, तो यहां तक हो गया कि दोज वो लोग इन पावर जो कि पावर में है, should not rake up. Rake up का मतलब होता है पुरानी बातों को फिर से उठाना, तो उनको नहीं उठाना चाहिए। क्या नहीं उठाना चाहिए? इश्यूज, मुद्दों को नहीं उठाना चाहिए।
यहाँ तक क्लियर हो गया? जो पावर में है उनको ऐसे पुराने मुद्दे नहीं उठाने चाहिए। अब इन इश्यूज के बगल में दैट लिखा हुआ है, ये दैट क्या है और दैट के बगल में यहाँ पर पूरा का पूरा एक सेंटेंस लिखा हुआ है। तो that affect, तो ये दैट आपका एक रिलेटिव प्रोनाउन है और ये भी एडजेक्टिव क्लॉज ही बना रहा है गाइस। वो इश्यूज के बारे में बता रहा है कि ऐसे इश्यूज that affect जो कि प्रभाव डालते हैं, किसको अफेक्ट करते हैं? टाइज पर, जो आपका बंधन है, जो नाता है किसी देश के साथ आपका कोई नाता है, आपके जो रिश्ते हैं उस पर ये फ़र्क करता है। किसके साथ रिश्ते? विद नेबर्स के साथ, यानी कि आपका जो पड़ोसी के साथ रिश्ते हैं उसको अफेक्ट करता है कौन से इश्यूज? वही इश्यूज जो पुराने इश्यूज आप उठा रहे हो। इसलिए वो लोग जो पावर में हैं उनको पुराने इश्यूज नहीं उठाने चाहिए, because ये सारे के सारे अफेक्ट करते हैं आपके नेबर के साथ आपके रिश्तों पर। क्लियर? अब देखिए यह है कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी, यहाँ पर कॉमा है, कॉमा के बाद है कि by raking up the contentious matter of Katchatheevu has set an unhealthy trend of politicizing an issue for electoral gains and one that has bearing on ties with Sri Lanka. यहाँ पे फुल स्टॉप है। अब उतना आपके समझ में भी नहीं आया होगा, मैं तोड़कर आपको समझाता हूँ। देखिए हम कैसे तोड़ेंगे इसको। parsing हम सबसे पहले करेंगे कि भाई प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी, ये मेरा एक पूरा का पूरा सब्जेक्ट हो गया, किसी का नाम है, ये मेरा एक सब्जेक्ट हो गया, ठीक है। अब इसको मुझे नहीं देखना, अभी ये नहीं देखना है, ये छोड़ दो, ये ये सब छोड़ दो, ये सब छोड़ दो, ये सब छोड़ दो। ये ये हमारा सब्जेक्ट है, तो इसका वर्ब कहाँ है? ये इसका हेल्पिंग वर्ब, ये इसका मेन वर्ब। तो prime minister Narendra Modi Modi has set, क्या सेट किया है? एन अनहेल्दी ट्रेंड, एक बहुत ही खराब जो ठीक नहीं माना जाता है ऐसा एक ट्रेंड सेट कर दिया है। ट्रेंड का मतलब कि एक, एक होड़ सी बना दी है, मतलब एक कोई नई चीज ही कर दी है। ट्रेंड की हिंदी क्या बताऊं, कुछ नया ही लेकर आए हैं जो कि अनहेल्दी है। अच्छा, तो ट्रेंड किस चीज का ट्रेंड है? ऑफ पॉलिटिसाइजिंग एन इशू। अब ऑफ हमारा प्रेपोजिशन है, तो इसके बाद आप वर्ब में आईएनजी लगा सकते हो। तो पॉलिटिसाइज का मतलब होता है कि भैया उसको राजनीतिक रंग दे देना। तो ये क्या कह रहा है कि भाई नरेंद्र मोदी ने एक बहुत ही अनहेल्दी सा ट्रेंड बना दिया है। किस चीज़ का ट्रेंड है? कि मुद्दों को राजनीतिक रंग दे दो, पॉलिटिसाइज कर दो, कोई भी मुद्दा हो उसको पॉलिटिकल मुद्दा बना दो। किस लिए बना दो? तो यहाँ लिखा है फॉर इलेक्टोरल गेन्स, चुनावी फायदे के लिए बना दो। तो यहाँ तक समझ में आ रहा है कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने एक ऐसा अनहेल्दी ट्रेंड सेट कर दिया, एक ऐसा ट्रेंड कि मुद्दों को पॉलिटिसाइज करना किस लिए? चुनावी फायदे के लिए। ऐसा ट्रेंड बना दिया कि आओ करो। एंड इसी में एंड जो रहा है, एंड वन, और एक ऐसा ट्रेंड और बना दिया है that has That has bearing on ties. अच्छा, यहाँ दैट मतलब जिसका, हैज यहाँ पर पोजीशन है कि जिसका बेयरिंग का मतलब है प्रभाव, कि जिसका प्रभाव है किस पर, टाइज, रिश्तों पर, किस, किसके रिश्तों पर, विद श्रीलंका। कि एक ऐसा ट्रेंड बना दिया है, ऐसा कि पॉलिटिसाइज कर रहे हैं मुद्दों को कि जिसका सीधा का सीधा जो बेयरिंग है, जो प्रभाव है, वो श्रीलंका के साथ रिश्तों पर हो रहा है। यहाँ तक क्लियर है। अब आइए कि वहाँ पर बाई क्यों था। यहाँ पर था by raking up the contentious matter. देखो रेकअप का मतलब होता है कि पुरानी बातों को उखाड़ना, कहते हैं ना गड़े मुर्दे उखाड़ना, ऐसी वाली फीलिंग देता है। तो raking up what, raking up the contentious matter. Contentious का मतलब है कि जो कंटेंशन पैदा करे, जो वो पैदा करे, एक लफड़ा, झगड़ा, डिस्प्यूट पैदा करे। तो डिस-, डिस्प्यूट वाले मामले को उखाड़ करके फिर से उसको बोल करके, और मामला किस चीज़ का है, अ, कच्छ थीवू है, एक टापू है, एक आइलैंड है, उस मामले को उखाड़ करके मोदी जी क्या कर रहे हैं, एक अनहेल्दी ट्रेंड सेट कर रहे हैं। समझ में आ रहा है? बाई के साथ आप हमेशा जेरंड लगाते हो, इसका मतलब होता है कि ऐसा करके आपको अखबारों में ये कैसे मिलेगा, ऐसे मिलेगा ना कि बाई रहेगा, बाई के बाद वर्ब है और वर्ब में आपको आईएनजी दिखाई देगा, ठीक है। तो अगर मैं कहता हूँ कि, अ, बाय हेल्पिंग हर, मतलब उसकी मदद करके, I have convinced हर, उसकी मदद करके मैंने उसको कन्विंस कर लिया। कैसे कन्विंस किया, किस मैनर में किया, तो हेल्प करके के कर करके मैंने उसे कन्विंस कर लिया। तो ये बाई के साथ वर्ब में आईएनजी का इस्तेमाल होता है, ठीक है। तो parsing देखो कि अखबारों में क्या चलता है। अब आगे देखिएगा इसे, यहाँ कह रहा है कि मिस्टर मोदी, फिर कॉमा है, कॉमा पे ध्यान देना, फिर है कि ऑन मार्च 31, बीच में डेट दिखा दिया, ऑन एक्स यानी कि एक्स जो, जो साइट है जिसके ऊपर पोस्ट करते हैं उसका आजकल एक्स कहा जा रहा है, जो ट्विटर वगैरह था शायद वही है। तो ऑन दिस साइट, अब यहाँ फिर कॉमा खत्म हो गया, यहाँ पर एक कॉमा था, तो ये कह रहा है कि अच्छा मोदी जी ने 31 मार्च को फलाने से प्लेटफॉर्म पर, अब यहाँ पर उसका वर्ब आ रहा है कि मिस्टर मोदी स्टेटेड, स्टेट का मतलब होता है स्टेटमेंट देना, तो देखो सब्जेक्ट यहाँ पर है, वर्ब यहाँ पर है, पास्ट इंडेफिनिट में कि मिस्टर मोदी ने स्टेटमेंट दिया। क्या स्टेटमेंट था, स्टेटेड that. अब ये दैट यहाँ पर आ गया, अब दैट के बाद जो मेरा सेंटेंस बनेगा ये, यही, ये हमारा नाउन क्लॉज कहलाता है। नाउन क्लॉज कैसे कहलाता है मैं आपको बताता हूँ। देखो अगर मैं ऐसे बोलता हूँ she stated, she stated that she would, she would not eat food, let's say मैंने एक बोला, तो शी, हम ऐसे पूछेंगे वर्ब से कि अच्छा उसने स्टेटमेंट दिया तो उसने क्या स्टेटमेंट दिया, she stated what.
अगर मैं यहाँ पर सवाल करूँ कि what did she state, तो मुझे जवाब में क्या आ रहा है? That she would not, she would not eat food, ये स्टेटमेंट है। तो ये पूरा का पूरा स्टेटमेंट मेरा एक नाउन बनेगा, क्योंकि व्हाट का जो जवाब होता है, देखिए answer to what and whom क्या होता है, वो एक नाउन होता है जो कि किसका काम करता है, ऑब्जेक्ट का काम करता है। ठीक है, तो यहाँ पर कह रहा है कि she subject है, स्टेटेड वर्ब है, तो ये पूरा का पूरा यहाँ से यहाँ तक क्या हो गया, एक ऑब्जेक्ट हो गया कि she stated, उसने स्टेटमेंट दिया, क्या दिया, that she would not eat food, यही कि वो खाना नहीं खाएगी। ये पूरा का पूरा एक ऑब्जेक्ट है। तो छोटा ऑब्जेक्ट भी होता है, फ्रेज भी होता है और क्लॉज भी होता है, ये क्लॉज के अंदर है। क्लियर है? तो यहाँ पर क्या कहा जा रहा है कि mister Modi stated that, mister Modi ने स्टेटमेंट दिया कि, क्या दिया, ये पूरा यहाँ से क्लॉज है कि that new facts reveal, कि जितने भी नए फैक्ट्स तथ्य आ रहे हैं वो रिवील कर रहे हैं। अब कर रहे हैं में भी रिवीलिंग नहीं, खाली रिवील है कि न्यू फैक्ट्स ऐसा रिवील कर रहे हैं या करते हैं कि how Congress carelessly gave away Katchatheevu. अच्छा, तो मोदी ने स्टेट किया, क्या किया कि that new facts reveal, new facts reveal करते हैं। अब ये रिवील करते, क्या रिवील करते, तो यहाँ भी जो हमारा हाउस है, जो सेंटेंस बन रहा है ना, ये भी क्लॉज बना रहा है कि न्यू फैक्ट्स रिवील, तो कौन सा न्यू फैक्ट्स, न्यू, अच्छा न्यू फैक्ट्स रिवील what, अगर ऐसे सवाल करके देखो कि new facts reveal, new facts reveal करते, क्या रिवील करते, यही कि how Congress carelessly gave away Katchatheevu, जो भी एक कच्चा, कच्चा थीवू, कच्च थीवू जो भी नाम है, नए फैक्ट्स ये रिवील करते हैं कि किस तरीके से जो कांग्रेस है उन्होंने, केयरलेसली का मतलब होता है कि एकदम बहुत ही हार्शली, दिल पर पत्थर रख करके या बहुत ही हार्ड तरीके से गेव अवे, सोचा भी नहीं, थोड़ा सा एकदम कुछ भी नहीं सोचा, बोला कि ठीक है दे देंगे, गेव अवे बांट दिया, गिव अवे का मतलब होता है बांट दिया, दे दिया, गिफ्ट कर दिया, दिस कच्छ थीवू को दे दिया। ठीक है, तो ये मोदी जी स्टेटमेंट देते हैं कि भैया कुछ नए नए तथ्य आए हैं जो ये रिवील करते हैं कि किस तरीके से कांग्रेस ने ये सब ये सब किया था। क्लियर यहाँ पे? अब यहाँ पर लिखा आ रहा है कि even though the state BJP comma like other parties in Tamil Nadu has been talking about the islands retrieval. अब देखो ये बीजेपी यहाँ तक ये आपका सब्जेक्ट है और हैज बीन टॉकिंग अबाउट ये इसका प्रेडिकेट है, तो बीच में क्या है, like other parties in Tamil Nadu, इस तरीके से चीजें बीच में ऐड की जाती हैं। और इवन दो क्या है, जब आप एडवर्ब पढ़ते हो तो एडवर्ब क्लॉज कई प्रकार के होते हैं, जैसे आपका होता है एक एडवर्ब क्लॉज ऑफ, इसे कंसेशन कहा जाता है या इसे कॉन्ट्रास्ट भी कह सकते हैं, कॉन्ट्रास्ट। तो इसके अंदर इवन दो का इस्तेमाल होता है। तो इवन दो अपने बगल में एक सेंटेंस लेगा, फिर एक कॉमा लेकर के फिर एक सेंटेंस लेगा। कैसे कॉन्ट्रास्ट दिखाएगा? पहले किसी की सच्चाई दिखाइए, बोले कि even though, even though he is busy, यानी कि भले ही माना कि वो बिजी है, हालांकि वो बिजी है, फिर कॉमा लगाइए, अब दिखाइए he gives time to his family. तो इसका मतलब है कि वो बिजी है फिर भी वो अपनी फैमिली को समय देता है। तो ये जो पूरा का पूरा सेंटेंस है ये एक क्लॉज बनकर तैयार है और इसको हम बोलेंगे, इस वाले हिस्से को बोलेंगे even though he is busy, इसको बोलेंगे एडवर्ब क्लॉज ऑफ कॉन्ट्रास्ट। ठीक है जी, चलिए आगे देखिए। तो यहाँ तक समझ में आ गया कि even though the state BJP, हालांकि जो बीजेपी है लाइक अदर पार्टी, जैसे कि दूसरे पार्टीज होते हैं तमिलनाडु में, हैज बीन टॉकिंग, बात करती आ रही है, ये सब्जेक्ट ये वर्ब, हैज बीन टॉकिंग, बात करती आ रही अबाउट द आइलैंड्स रिट्रीवल, किसके बारे में? आइलैंड के वापस पा लेने के बारे में। रिट्रीवल का मतलब होता है रिट्रीव कर लेना, फिर से पा लेना, वापस पा लेना, उसके बारे में बात करती आ रही है। अब कॉमा लगाया कि फिर भी, हालांकि बात कर रही फिर भी द सिचुएशन गेट्स कॉम्प्लिकेटेड, जो सिचुएशन है वो कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है। कब हो जाता है? When, when its national leadership too lends its voice. तो ये देखो, ये व्हेन से जो देख रहे हो ये भी क्लॉज है, तो क्लॉज ही क्लॉज है, देख रहे हो कि भाई ये कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है। कब कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है? व्हेन। तो ये कॉम्प्लिकेटेड, कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है कि जब इट्स नेशनल लीडरशिप, कि जब इस पार्टी का मतलब जब पूरा जो नेशनल लीडरशिप है, पूरा जो देश का जो नेता है, जो लीडरशिप है, टू वो भी lends its voice. Lend it voice का मतलब होता है कि किसी, किसी का समर्थन करना, अपने आप, आप, आप भी आवाज़ उठाते हैं उसके खिलाफ, कि पूरे नेशन का जो लीडर है वो भी इसके खिलाफ आवाज़ उठाता है, you know, तो कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है। तो ये व्हेन से लेकर के यहाँ तक ये भी तो क्लॉज है, एडवर्ब ऑफ टाइम को दिखा रहा है, ठीक है, फाइन। चलिए कैसे, आ, इसमें क्या देखने वाला है, गेट के साथ कई बार थर्ड फॉर्म कैसे आता है मैं आपको बताता हूँ कैसे। देखिए जैसे ये गेट है तो गेट के साथ हम वर्ब की थर्ड फॉर्म लगा सकते हैं, लेकिन इस वर्ब की थर्ड फॉर्म को हम एडजेक्टिव मानते हैं, ओके। और यहाँ जो गेट है वो सिर्फ गेट नहीं रहेगा, ये गेट के साथ गेट्स भी हो सकता है, ये गेटिंग भी हो सकता है और ये गॉट भी हो सकता है। तो अगर मैं कहता हूँ कि ही गॉट मैरिड, तो मैरिड हमारा एडजेक्टिव है जो कि थर्ड फॉर्म है। इसका मतलब है कि ये जो वी नाम का व्यक्ति है वो इस चीज़ को प्राप्त हो गया, यानी कि इस चीज़ के अंदर वो घुस चुका है। कहने का मतलब है कि अंग्रेजी में इसको कहते हैं change in state. Change in state का मतलब है कि अवस्था में परिवर्तन, अवस्था में परिवर्तन। तो अगर हम्म, एक बंदा नॉर्मल, मैं कहता हूँ कि Sonu Sonu was normal yesterday, कल सोनू नॉर्मल था, अचानक suddenly he got excited, he got excited. तो नॉर्मल से किस चीज़ में वो तब्दील हो गया, किस चीज़ में चेंज हुआ? उसकी अवस्था थी नॉर्मल की अवस्था, और चेंज इन स्टेट, उसकी अवस्था में परिवर्तन होते हुए क्या हो गया, एक्साइटेड हो गया। तो ये बात बोलने के लिए हमें बीच में गेट का सहारा लेना होता है, जो टेंस के हिसाब से गेट, गॉट, गेट्स, गेटिंग हो जाएगा। और ये जो रहेगा एडजेक्टिव, ये हमेशा वर्ब के थर्ड फॉर्म में रहेगा, क्योंकि वी थ्री एडजेक्टिव ही कंप्लीशन को दिखाता है। कंप्लीशन मतलब ये हो गया था काम, ओके, इस चीज़ को दिखाता है। ठीक है जी, चलिए अब देखिए आगे, तो ये भी हम समझ गए। अब है कि as with the Congress led UPA government, हालांकि जैसा कि विद द कांग्रेस लेड, देखो कांग्रेस के बगल में यहाँ पर लेड है तो लीड से लेड बना, तो इसका मतलब है कांग्रेस के द्वारा नेतृत्व होने वाला या किया जाने वाला यूपीए गवर्नमेंट, या किया जाता था नेतृत्व, ऐसे भी कह सकते हैं, पास्ट है तो किया जाता है, प्रेजेंट है तो। The BJP led NDA regime, और जो बीजेपी के द्वारा एनडीए को लीड किया जाता है, टू उसने भी हैज सीन देखा है, द आईलेट, आईलेट को देखा है as a part of Sri Lanka. ये यूपीए गवर्नमेंट हो चाहे एनडीए गवर्नमेंट हो, वो जो छोटा सा टापू है उसको श्रीलंका का हिस्सा ही देखा है। ठीक है, ऐसी बात कही जा रही है। अब आगे देखिए, अब है कि in 2022 the external affairs ministry यानी कि एमईए इन्फॉर्म्ड, तो ये सब्जेक्ट है, ये वर्ब है, इन्फॉर्म किया, क्या इन्फॉर्म किया, इन्फॉर्म्ड what, informed, अच्छा किसको इन्फॉर्म किया, informed whom, the Rajya Sabha, informed the Rajya Sabha, Rajya Sabha को इन्फॉर्म किया। अच्छा क्या इन्फॉर्म किया भाई, तो किसको और क्या, यानी कि इन्फॉर्म्ड राज्यसभा, ये हमारा फ्रेज हो गया, ये भी हमारा ऑब्जेक्ट बन रहा है, नाउन फ्रेज हो गया। और इन्फॉर्म्ड what, क्या इन्फॉर्म किया, तो यहाँ दैट लग रहा है, मतलब ये एक क्लॉज बनेगा जो नाउन क्लॉज कहलाएगा। Informed that Katchatheevu lies on the Sri Lankan side, कि जो कच्छ थीवू जो है वो कहाँ पे रहता है, वो कहाँ पे लाई, लाई का मतलब है किस पार्ट में आता है, on Sri Lanka side of India Sri Lanka. तो इंडिया श्रीलंका का देखोगे तो श्रीलंका की तरफ पड़ता है, इंडिया की तरफ वो नहीं आता है। ठीक है, ये बात है। अब देखिए, इन 2013, 2013 में the UPA regime told the Supreme Court, UPA की जो गवर्नमेंट थी उसने सुप्रीम कोर्ट को बताया दैट, क्या बताया Supreme Court, told the Supreme Court, told what, that, तो ये एक क्लॉज बनेगा, नाउन क्लॉज बनेगा, that the question of retrieval, कि पुनः प्राप्त करने का जो सवाल है, did not arise, वो तो उठा ही नहीं था, as no territory belonging to India, कि कोई भी टेरिटरी इंडिया से बिलोंग नहीं कर रही थी, वॉज सीडेड टू श्रीलंका, ऐसी कोई टेरिटरी जिसको श्रीलंका को सीड कर दिया गया, सीड मतलब दे दिया गया, वो बिलोंग नहीं करती थी इंडिया से, देख रहे हो, not belonging to India, ये है। अब है कि it contended that, इसने ये भी बहुत ही, कंटेंट का मतलब होता है बहुत ही असर्टिव तरीके से कहा, बहुत जोर से कहा, फोर्स, फो, फोर्स के साथ कहा, फोर्स के साथ कहा। It contended that the islet was a matter of dispute, कि ये जो आइलेट है, ये जो छोटा टापू है, ये मैटर ऑफ डिस्प्यूट, झगड़े का जड़ था, between British India and Ceylon. Ceylon मतलब श्रीलंका, श्रीलंका और ब्रिटिश इंडिया में ये पहले भी झगड़े का जड़ था, ठीक है। तो यहाँ पर इट कौन हुआ फिर, यहाँ देखिए तो the UPA regime told the Supreme Court that the question of retrieval did not arise as no territory belonging to India was ceded to Sri Lanka. It, तो इट मतलब कि यूपीए रिजीम ही होगा। It content, इसने बहुत ही फोर्स से कहा that the islet was a matter of dispute, ये तो हमेशा से डिस्प्यूट का मामला रहा है, कहाँ पे, बिटवीन ब्रिटिश इंडिया और सैलोन के अंदर, सीलोन के अंदर। And that there was no agreed boundary, and और यह कि there was no agreed boundary, कोई भी सहमति वाला कोई बाउंड्री नहीं था, इसलिए a matter settled through the 1974 and 1976 agreement. तो 1974 में 1976 में जो अग्रीमेंट्स हुए उसके तहत जो है मामला वो सेटल हो गया था, ठीक है। और देखिए खत्म करते हैं, हम्म, सेटल हो गया था। Agreements leading to the IMBL, जो आईएमबीएल मतलब वही जो आपने आईएमबीएल ऊपर देखा होगा ना, आईएमबीएल, एक मिनट फुल फॉर्म देख लीजिए कहाँ गया, ये आईएमबीएल है, इंटरनेशनल मरीटाइम बाउंड्री। मरीटाइम मतलब जो समुद्र से रिलेटेड जो बाउंड्री है। तो यहाँ पर साफ कह रहा है कि भाई it contented that, इसने ये बात कही कि जो islet was a matter of dispute between British India and Ceylon के बीच में था, and that there was no agreed boundary, कोई ऐसा सहमत वाला बाउंड्री था ही नहीं। और मैटर सेटल थ्रू the 1974, 1974 और 1976 अग्रीमेंट में सेटल हो गया, लीडिंग टू the IMBL, जो इससे रिलेटेड था, जिसको लीड कर रहा था, जिसको कॉज कर रहा था, वो हो गया। अब आके देखते हैं, A little after Mister Modi became prime minister, little after मतलब कुछ ही हल्के से, बस कुछ ही समय बाद मिस्टर मोदी जो है वो प्राइम मिनिस्टर बन गए। An M E A affidavit, M E A affidavit in the Madras high court stated. देखो कितना बड़ा हमारा सब्जेक्ट है, एन एम ई ए एफिडेविट। यहाँ एम में एन क्यों लगा है? क्योंकि प्रोनाउंस करते समय ये एम है, वैसे तो ये एम वॉवेल साउंड नहीं होता, बट मतलब वॉवेल नहीं होता, बट साउंड करते समय वॉवेल होता है, तो इसमें एन लगता है। अगर मैं कहता हूँ एम एल ए, तो मैं ये नहीं सोचूंगा कि तो कॉन्सोनेंट है तो ए लगा दो, इसके अंदर जब बोलोगे तो एम एल ए में वॉवेल साउंड छुपा है, तो हमें क्या लगाना होता है, एन एम एल ए लगाना होता है। तो an M E A affidavit in the Madras high court, इनका जो एफिडेविट है मद्रास हाई कोर्ट में स्टेटेड, उसने क्या स्टेटमेंट दिया, that sovereignty over Katchatheevu, sovereignty मतलब जो पावर है, जो अधिकार है over Katchatheevu is settled matter. ये तो सेटल्ड मैटर है, किसका किस पर अधिकार है, सेटल्ड मैटर है, इसमें तो कुछ कहने वाली बात ही नहीं है, ठीक है। अब देखिए, but the present government has also been telling parliament, लेकिन अभी की जो गवर्नमेंट है वो हैज ऑल्सो बीन टेलिंग, वो कहती आ रही है, पार्लियामेंट को कहती आ रही है दैट, क्या कहती आ रही है, telling what, that the matter, अब ये पूरा का पूरा क्लॉज बनेगा, that the matter relating to the islet, यानी कि इस टापू से रिलेटेड जो मैटर है, इट्स सब जुडिस, ये मतलब जजमेंट के अंदर में है, as it was before the Supreme Court, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के सामने सुनवाई के लिए था, अभी सुनवाई के अंदर में। तो यहीं तक फिलहाल करते हैं, बाकी देखते हैं guys. Thank you very much, मिलते हैं अगले एपिसोड में। Thank you guys.